Hey guys, welcome and welcome back to my channel. My name is Nilofar and you're watching me on Fat to Fabulous. Hope you all are doing good and great. मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आज आपके साथ, जैसे आपने थंबनेल देख लिया होगा, आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ four rules of chewing formula, 32 times of chewing formula के जो, जो चार Golden रूल हैं उसको आज हम डिस्कस करेंगे, उसके बारे में बात करेंगे और एक चीज़ और डिस्कस करेंगे कि 32 बार है क्या। मतलब बहुत से लोग हैं जो मेरे सब्सक्राइबर भी हैं, व्यूवर्स भी हैं और वो 32 Times Chewing formula कर रहे हैं, बट एग्जैक्टली उनको नहीं पता है कि 32 टाइम है क्या। उन्हें बस ये पता है कि 32 बार चबाना है, बस दैट्स इट। उसके अलावा उनको और डिटेल में कुछ नहीं पता। उन्हें लगता है हम चाट पकौड़े, मैगी, चाउमीन सब कुछ खाएंगे 32 टाइम्स च्यू करके और हम बहुत जल्दी स्लिम हो जाएंगे। फिर ऐसा होता है कि जब वो इसी तरह से चलते हैं, इसी पैटर्न पे अच्छे से खाते पीते हैं, 32 टाइम्स च्यू करते हैं, बट जब वो अपना वेट स्केल पे वेट देखते हैं और वेट कम नहीं होता तो उन्हें लगता है सब झूठ है। और आप, अ, मतलब, अ, वाई टी पे आप देख सकते हो 32 Times Chewing formula के लिए बहुत सारे वीडियोस लोग अपलोड कर रहे हैं, बट उसमें कुछ ऐसे भी, अ, मतलब ब्लॉगर हैं, ऐसे भी, अ, कहते हैं ना इन्फ्लु-, इन्फ्लुएंसर हैं जो खाते हुए लिटरली दिखाते हैं मैगी, खूब सारा राइस और आलू, बिरयानी सब कुछ, और वो कहते हैं इसको 32 टाइम्स च्यू करके खाइए तो आपका वेट लूज़ होगा। तो मैं बस यही कहना चाहूँगी कि शायद उनका होता होगा, बट अगर आप उनकी तरह ऐसा करोगे तो आप बाद में बहुत ही ज़्यादा डीमोटिवेट हो जाओगे और आप 32 टाइम्स फिर नहीं करोगे। क्योंकि देखो बात यह है, 32 टाइम्स क्या करता है, सपोर्ट करता है weightloss में, ठीक है, और पूरी तरह से सपोर्ट करता है, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को अच्छा रखता है, आपके मेटाबॉलिज्म को स्ट्रॉन्ग करता है और आपका वेट भी कम होता है। बट हमें क्या खाना है क्या नहीं खाना है, हमें सब कुछ खाना है का मतलब ये नहीं है कि हमें सारा गंद बाहर का अंदर का मैगी वैगी सब कुछ खानी है, ऐसा नहीं है। एक बैलेंस डाइट लेनी है, घर का आप खाना खा सकते हो और किस टेक्निक से खाना है वो सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगी। जो ये फोर Golden, Golden rules Savikar जी ने बताए हैं, ये सारे, ये फोर रूल्स में ही सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। उसके बाद आप अपना माइंड खुद लगाओ कि आप क्या खा सकते हो, क्या नहीं खा सकते हो और कैसे खा सकते हो। तो चलिए, अ, चलते हैं वीडियो में और जल्दी से स्टार्ट करती हूँ। वन बाय वन सारे, अ, चारों रूल्स बताऊंगी और उनको एलिब्रेट करूंगी, तो प्लीज़ पूरा फुल वीडियो देखिएगा अगर आप चाहते हो जानना कि एक्चुअल में 32 Times Chewing formula है क्या, तो इसको फुल वॉच करिएगा और अगर पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स हम स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट Golden रूल से, जो सेम वही है कि 32 टाइम्स च्यूइंग करना है, अपना कुछ भी खाना खाना है, जो भी आप खाते हो खाने में उसको 32 बार चबाना है, ठीक है। हम बचपन से ये सुनते आ रहे हैं, हमारे पेरेंट्स भी बोलते थे अच्छे से च्यू करो, 32 बार चबाओ, ठीक है। अच्छे से च्यू करना, 32 बार च्यू करने का क्या मतलब है वो मैं आपको बताती हूँ। आप जब भी अपना खाना लेके बैठते हो, जैसे स्वीकार जी ने भी बताया है, तो उसको, उस खाने को इफ़ेक्टिव बनाना है हमें, ऐसा बनाना है कि वो खाना आपकी बॉडी को लगे अच्छे वे में, आपको एनर्जी मिले, ऐसा ना हो कि वो खाना आपके मोटापे का कारण बने, ठीक है। तो जब भी आप खाना लेके बैठते हो तो कोशिश करिए कि आप कोई भी इंटरवेंशन ना हो, मतलब कोई भी उसमें ऐसी चीज़ें ना हो जिससे आपका माइंड डाइवर्ट हो। First of all TV, radio, phone, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं होना चाहिए। इवन आप अगर रिकॉर्ड कर रहे हो तो उसमें भी आपका माइंड रिकॉर्डिंग में लगता है, तो उसके लिए भी आप, अगर आप भी एक व्लॉगर हो या इन्फ्लुएंसर हो और आप 32 बार में बता रहे हो, जैसे मैं करती हूँ, तो मैं एक क्लिप ले लेती हूँ, उसके बाद सुकून से खाना खाती हूँ, मैं पूरा चूइंग नहीं दिखाती, क्योंकि अगर मैं ऐसा करूँगी तो मेरा कुछ फ़ायदा नहीं, मैं डेली के डेली ऐसा करूँगी तो मेरा माइंड जो है वो डिस्ट्रैक्ट रहेगा, तो वो मुझे फ़ायदा नहीं देगा, ठीक है। खाना जो भी आपको लेना है आप लो। आप अगर दो रोटी खाते हो तो फर्स्ट एक रोटी लो पहले, ठीक है। दाल, बैलेंस डाइट क्या होती है, एक कटोरी दाल, दाल खाते हो तो सब्ज़ी, ठीक है, सैलेड, थोड़ा सा राइस अगर लेते हो, वो भी स्टीम राइस्ड हो, और जो कहते हैं ना जिसका पानी निकाल दिया जाता है वो राइस हो, साथ में कर्ड हो, सैलेड हो, ठीक है, चटनी अचार जो भी आप लेना चाहते हो वो हो, उसके साथ रोटी आपने ली है। अगर आपने एक रोटी ली है तो स्वीकार जी ने बताया है पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आप एक रोटी लेते हो, उसको हमको 15 टुकड़ों में बांटना होता है। आप छोटे-छोटे पीसेस कर लो, उससे आपको ये आसानी रहती है खाने में कि आप 32 बार च्यू करोगे, बड़े कौर बनाओगे तो वो फिर आप च्यू करोगे भी तो वो इफेक्टिवली च्यू नहीं होंगे। हमें च्यू करने से मतलब ये है कि अगर आप इतना बड़ा एक कौर ले रहे हो, एक निवाला ले रहे हो, तो उसको 32 बार चबाना है का मतलब ये है कि उसको बिल्कुल लिक्विड कर लेना है, वो सॉलिड फॉर्म में अंदर ना जाए। जैसे पानी पीते हैं ना बिल्कुल लिक्विड, उस लिक्विड फॉर्म में जब तक ना आ जाए तब तक चबाना है, ठीक है। जब आप इस तरह से चबा के खाओगे तो आपको टाइम लगेगा, ठीक है। आप ऐसा नहीं कि मुंह में रखा जल्दी जल्दी चबाया, और जैसे फास्ट फूड और हर तरह का फूड और हम लोग खाते हैं जल्दबाजी में, वैसे नहीं खाना है। इस, इस वाली ये डाइट कह दो, ये formula कह दो, जो भी कह दो, इसमें main चीज़ बस यही है कि आप जो भी खाते हो उसको लिक्विड फॉर्म में लेके जाना है। आ, ये भी कह सकते हो कि जैसे पानी को खाना है, चबा चबा के मुंह बंद करके पानी पीना है, और खाने को पानी की तरह पीना है, पानी को खाने की तरह, ठीक है। तो आपको खाने को बिल्कुल अच्छे से लिक्विड करना है, पानी की तरह अंदर ले जाना है। उसके लिए आपको 20 बार चू करना पड़े, 32 बार चू करना पड़े, 40 बार चू, वैसे 32 बार एक जो नंबर दिया है ना, इसमें ही आराम से च्यू हो जाता है। आप कोई सॉफ्ट चीज़ खा रहे हो तो 32 बार की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और ये आपका एक, आपको खुद पता होना चाहिए कि आप पपीता खा रहे हो तो आप 32 बार कैसे चबा पाओगे, वो पहले ही लिक्विड हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें तो कुछ बात ही नहीं है। दूसरी चीज़ स्वीकार जी ने हम लोग को बताई थी कि अगर आप वो टुकड़े पीसेस करते हो ना, उसको फिर एक एक पीस को बहुत आराम से, बहुत ही काम कूल, अच्छे से, मन में कोई बात ना हो, कोई कुछ नहीं, बहुत अच्छे से खाइए, मतलब इंजॉय करिए खाने को, हर चीज़ का टेस्ट लीजिए। जब आप ऐसा करते हो तो आपका माइंड, आपका हार्ट खुश रहता है, आपको खाने से खुशी मिलती है। हम लोग क्या करते हैं, जल्दी जल्दी खाते हैं, दिमाग में होता है ये काम भी करना है, वो काम करना है, अभी बाहर जाना है, ठीक है। तो उस खाने के चक्कर में क्या खाना लगता भी नहीं है और पता नहीं चलता कितना ज़्यादा खा लिया है, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं खाना है, खाना उतना ही खाना है जितना आप खाते हो। लेकिन जब आप एक रोटी फिनिश करोगे ना तो आप उससे ज़्यादा नहीं खा पाओगे। जो लोग दो खा लेते हैं तो हो सकता है वो खा लें, बट एक डेढ़ रोटी से ज़्यादा आप नहीं खा पाते हो, आप फुल हो जाते हो, ठीक है। वो इसलिए होता है कि आप इतने आराम से खाते हो और हाफ एन आवर जब पूरा होता है तो आपका जो माइंड है वो सिग्नल दे देता है कि यू आर डन, तुम्हारा पेट भर गया है। उसके बाद आप नहीं खा सकते और उतना ही हमारी बॉडी के लिए नीडेड है, उतना ही हमें खाना खाना है। बट ऐसा भी नहीं है कि बस एक रोटी लेके बैठ गए और ऐसे ही खाते रहे, नहीं, सारी चीज़ें साथ में होनी चाहिए, सब्जी दाल, तो आप बैलेंस डाइट ले रहे हो, ठीक है। तो ये हुआ हमारा बैलेंस डाइट। लेकिन अब इसमें ये नहीं कि आप मोमोज लेके बैठ जाओ, चाउमीन लेके बैठ जाओ और उसको उससे वेट लूज़ नहीं होगा। ये हो सकता है कि आप बहुत अच्छे से च्यू कर रहे हो तो वो चीज़ आपको उतना इफेक्ट ना करे, ठीक है, आपका डाइजेशन ना ख़राब हो, बट लेकिन वेट लूज़ नहीं होता है, ठीक है। कोल्ड ड्रिंक, सोडा, ये सारी चीज़ें नहीं पी सकते आप, नहीं ले सकते। चीट मील कर सकते हो वीकली या फिफ्टीन डेज़ पे, या जैसे आपको होता है तो वो चीट मील कर सकते हो, ठीक है। एक इसी चीज़ अंडर इसी thirty two times chewing formula क्या आती है कि आप छोटी प्लेट्स लो, ठीक है, छोटी प्लेट में खाना खाओ, ठीक, उससे क्या होगा कि आप फुल फील करोगे, प्लेट भर जाएगी आपकी और आराम से आप खा लोगे। आप राइस भी खा सकते हो, स्टीम राइस, बस क्वांटिटी का ध्यान रखना है, ठीक है, क्योंकि अगर आप इतनी क्वांटिटी में लेके बैठ रहे हो, बत्तीस बार च्यू करोगे, आप क्या दो घंटे में खाना खा पाओगे? खुद सोचो। इट मीन्स कि आप थर्टी टू टाइम्स च्यू ही नहीं कर रहे हो अगर आप इतना इतना खा रहे हो, ठीक है, क्योंकि थर्टी टू टाइम्स च्यू करके खाओगे तो उतना खाना नहीं खा पाओगे। यही इस पूरे formula की टेक्निक है, ठीक है।
तो ये मैंने बताया। आ जाते हैं सेकंड अपने जो Golden rule है उस पर। तो सेकंड Golden rule जो उन्होंने हमें बताया है वो है ग्रीन टी। तो it it's up to you कि आप थ्री टाइम ग्रीन टी पीते हो, फोर टाइम पीते हो। जैसे मैं क्या, मुझे ग्रीन टी की एक लत सी है तो मैं नाश्ते के बाद भी पीती हूँ, उसके अपने जो लंच है उसके बाद, ठीक है, शाम में इवनिंग में भी ग्रीन टी या black tea, sorry black coffee वो पी लेती हूँ, रात में पीती हूँ। तो इट्स अप टू यू कि आप मॉर्निंग और इवनिंग ड्रिंक में क्या ले रहे हो, बट ग्रीन टी आपको पीनी है क्योंकि ग्रीन टी आपकी बॉडी को डिटॉक्सीफाई करती है, गंदी चीज़ें बाहर निकालती है, टॉक्सिन्स को रिमूव करती है। बट अगर आप खुद ही इतना सॉल्टी फूड, बाहर के चिप्स, मैगी खा रहे हो तो क्या फ़ायदा होगा ग्रीन टी का, है ना, फ़ायदा ही नहीं है उसका। तो ये हो गया हमारा सेकेंड रूल। थर्ड रूल पे आते हैं। थर्ड रूल, अगर आप पतले होना चाहते हो तो आपको एक्सरसाइज करते हो दैट्स गुड, बट आपको नाइन थाउजेंड स्टेप्स चलने हैं डेली। ये उनके लिए है जो एक्सरसाइज नहीं कर पाते, बहुत ज़्यादा वेटेड हैं, तो वो अपना क्या कर सकते हैं, नौ हज़ार कदम, दस हज़ार कदम, नौ हज़ार कदम एटलीस्ट चलना ही चलना है अगर आप पतला होना चाहते हो। और बहुत ईजिली हो जाता है, डेढ़ घंटे में हो जाता है नाइन थाउजेंड स्टेप अगर अच्छी स्पीड में आप चल रहे हो। अगर आप बहुत ओवर वेट हो, कम धीरे धीरे चलते हो तो भी दो ढाई घंटे में हो जाएगा। आप इसको मॉर्निंग इवनिंग दोनों में बांट के कर सकते हो, थ्री टाइम में कर सकते हो। और आपको मैंने और भी वीडियोज़ बनाए जिसमें बताया है कि आप घर पे रह के एक जगह पे खड़े हो के भी ये स्टेप्स कर सकते हो, ठीक है। उसका मैं वीडियो का लिंक दे दूँगी, वहाँ से देख लीजिएगा कि कैसे। तो ये हमारा हो गया थर्ड रूल कि आपको ऐसा करना ही करना है, मतलब वॉक करनी ही करनी है 32 टाइम्स chewing formula के साथ। और अगर आप एक्सरसाइज भी करते हो तो बहुत ही माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे लास्ट Golden rule पे। तो लास्ट Golden rule जो है वो ये है कि आपको once a week salt free day करना है, ठीक है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मेजर इशू नहीं है, कोई बीमारी नहीं है, बीपी और बीपी हाई और लो की प्रॉब्लम नहीं है, तो आप इसको ईज़िली कर सकते हो। प्रेग्नेंट नहीं हो, आराम से कर सकते हो, कोई इशू नहीं आता। मैं भी करती हूँ, उसका भी मैंने मेरे चैनल पे आपको सॉल्ट फ्री डे के बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, उसमें मैंने सारी चीज़ें बताई हैं, एक बार नहीं बहुत बार बताई हैं कि कैसे सॉल्ट फ्री करना है और सॉल्ट फ्री में क्या चीज़ें ले सकते हो, क्या नहीं ले सकते हो, क्या खा सकते हो, क्या नहीं। बहुत से लोग ब्रेड्स भी खाते हैं, मैंने भी स्टार्टिंग में खाई है, मुझे नहीं आइडिया था, बट मुझे बाद में मैंने रियलाइज़ किया कि बेकरी में बनती है तो सॉल्ट एडेड है, तो सॉल्ट नहीं लेना होता है। और जो मैं एक आपको चीज़ बता रही हूँ कि नॉर्मल डेज़ में भी अगर आप वेट लूज़ करना चाहते हो और आपको एक प्रॉब्लम है वाटर रिटेंशन की, सुबह मॉर्निंग में उठते हो फेस पे सूजन होती है, मेरे रहती है, हाथ पैर सूज जाते हैं, और तो वो वाटर रिटेंशन होता है, उसको दूर करने के लिए आप वाइट सॉल्ट ना लेके आप पिंक हिमालयन सॉल्ट जो आता है ना, आजकल सब जगह अवेलेबल है, आप वो ले लो, बहुत कम यूज़ होता है क्वांटिटी में, उसको ऐड करो। उससे क्या होगा, आपको जो वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। सॉल्ट का इंटेक करोगे तो बॉडी खुद ब खुद अपना वेट छोड़ने लगेगी, ठीक है। साथ में एक्सरसाइज वगैरह करते हो, वॉक करते हो, बहुत अच्छी बात है। अब जैसे बहुत से लोग मीठा भी खाते हैं 32 बार, तो आ, मुझे नहीं लगता कि ऐसे कैसे हो सकता है कि आप रसगुल्ले खा रहे हो और 32 टाइम्स च्यू कर रहे हो। कभी हो गया, कभी आप चीट मील करते हो हो गया, बट ऐसे नहीं कर सकते आप। आप अगर आपको मीठा खाने का मन है तो स्टीविया, जो जिसको मीठी नीम कहते हैं, वो बहुत अच्छा ऑप्शन है और आजकल मार्केट में भी स्टीविया मिल जाती है, आप स्टीविया ऐड करो। मैं स्टीविया ही यूज़ करती हूँ, चाय कॉफ़ी किसी चीज़ में भी मीठा मत मन मारो, उसको खा सकते हो, स्टीविया ले सकते हो, या अगर ठंड आ गई है तो जैगरी पाउडर ले सकते हो, बट कम क्वांटिटी में। अगर आप ये सब करोगे तब आपका वेट लूज़ होगा, डेफिनेटली होगा। जैसे मैं कहती हूँ 10 दिन में 5 किलो या 15 दिन में 5 किलो तो आराम से हो जाएगा, कोई इश्यू नहीं है, बिल्कुल आराम से होगा। और जब आप और अगर आप इस तरह से इस लाइफस्टाइल से रहोगे ना तो आपको ना कोई प्रॉब्लम होगी, ना भी ना कभी कोई बीमारी होगी। 32 टाइम्स एक परफेक्ट formula है आपको फिट रखने का, आपको हेल्दी रखने का, ठीक है। ये ये सिर्फ टाइम बीइंग नहीं है कि आपने 10 दिन कर लिया और आप पतले हो गए फिर आपने छोड़ दिया, ऐसा नहीं है। इसकी आपको आदत बनानी पड़ेगी और अगर आपने एक बार आदत बना ली तो ये आपकी ज़िंदगी के साथ रहेगा, आपकी लाइफस्टाइल से जुड़ जाएगा, आपकी लाइफस्टाइल ही ऐसी हो जाएगी। और जिन लोगों को आदत है बाहर के खाने की, पैक्ड फूड की, वो आदत भी छूट जाएगी। ट्रस्ट मी, मुझे आदत थी, मुझे मोमोज़ पसंद थे, मुझे बहुत सी सारी ऐसी चीज़ें पसंद थी जो मैं मंचिंग करती रहती थी नाइट्स में बैठ के, बट जब से 32 टाइम्स कर रही हूँ तो वो मंचिंग ख़त्म हो गई है, ठीक है। जो लोग अपना टमी फैट कम करना चाहते हैं उन्हें ये मंचिंग नहीं करनी है, बिल्कुल भी नहीं करनी। अगर वो मंचिंग करते रहेंगे और 32 टाइम्स करेंगे और पैक्ड फूड खाएंगे, पैक्ड फूड में बहुत ज़्यादा सॉल्ट होता है, तो वो कभी भी अपना वेट लूज़ नहीं कर पाएंगे। तो इस बातों का ध्यान रखें। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स, बहुत सारी चीज़ें हैं, वो मैं आगे वीडियोस में आपको बताती रहूँगी। मेरे डाइट वीडियोस बस आने ही वाले हैं एक दो दिन में, क्योंकि मेरे 30 डेज़ हो गए थे लास्ट मंथ के और मैंने जैसे अपडेट किया था 5 के जी मेरा गया था, ओवरऑल 5 के जी ही गया है। और अभी नेक्स्ट वीक की हम, नेक्स्ट मंथ की हम प्रिपरेशन करेंगे और क्या डाइट करती हूँ क्या वो आपको डेली दूँगी, तो स्टे ट्यून। और आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब, और बस प्यार दीजिए, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। तो चलिए, till then good bye, take care, अल्लाह हाफिज़।